कोशल मारकेट की अपडेट देने के लिए Zee Business के Sting Operation हफता वसूली का एक और बड़ा असर दिख रहा है Google भी Lending Apps को लेकर सतर्ख हो गया है पूरी खबर जानते हैं आशीस से जब Sting Operation हमने किया था तब मुद्दा हमने उठाया था जो ब्लैक मेल किया जा रहा है परस्नल लोन देने के बाद उसमें एक बहुत बड़ी दिक्कत यह थी कि जो परस्नल लोन आप्लिकेशन थे और जिसने लोन लिया था इसका सारा डेटा वो देख पा रहे थे हैं इसी के चलते वो चलते यह ब्लैक मेलिंग हो रही थी अब यहां पर अगर आप देखें तो इसके आक्सेस पर पूरी तरीके से प्रतिबंद लगा दिया गया या आप देखें जो एक्स्टर्नल स्टोरेज है लोन आप्लिकेशन वो नहीं देख पाएगा साथ में जो अब यहां पर अगर आप देखें तो इसको फाइनली हमारी बड़ी मुहीं के बाद गूगल ने रिस्टिक्ट कर दिया है अपनी डेवलपर पॉलिसी में बदलाव करके तो एक बड़ी रात की बात है अब यहां पर अगर आप देखें तो माना जा रहा है कि अब लेंडिंग आप सोड़ी से सुरक्षित हो पाएंगे क्योंकि जो ब्लाक मिलिंग की जो चीजें थी अब यह कंपनी अक्सेस नहीं कर पाएंगे इसके अलावा कुछ और छोटे मोटे बदलाव यह भी किये रेगुलिटरी बदलाव जैसे कि एप्लिकेशन में जो डिस्क्रिप्शन होता है जब आप प्ले स्टोर पे कोई भी आप्लिकेशन डाउनलोड करते हैं तब एक डिस्क्रिप्शन होता है इस डिस्क्रिप्शन में आपको अपनी जो NBFC है बैंक है या कोई भी कम्प्नी है इसका पूरा ब्याओरा पूरी जानकारी आपको देनी होगी अगर सिर्फ एक exchange platform है जहाँ पर अगर आप देखें तो lenders जो है वो मिल रहे हैं यहाँ पर गराग दूसरी दूसरी company से loan ले सकते हैं ऐसा भी अगर कोई platform है तो इसको भी आपको बताना होगा कि इनके तुरू डिरेक्ट नहीं मिल रहा है किसी और के तुरू loan ले पा रहे हैं तो इसकी भी जानकर देनी होगी लेकिन बड़ी रहत और बड़े असर यही है कि अब फिलाल अगर आप देखें तो जो निजी data company प्रती मतलग किया है